इंडिया जो है उनकी जो ग्लोबल एक्सपोर्ट है वो 400 अरब डॉलर पे पहुंच गई है और पाकिस्तान की ग्लोबल एक्सपोर्ट जो है वो 32 बिलियन डॉलर पे है। अब देखिए कि उन हमने किस तरह अपनी डोमेस्टिक पॉलिसी को और फॉरेन पॉलिसी को कंट्रोवर्शियल कर दिया है कि अब दुनिया के जब ये कहते हैं कि हमने जो है वो बाहर से साजिशें हमारे खिलाफ हो रही हैं, तो जाहिर बात है यूरोपियन ब्लॉक की बात होती है, इंग्लैंड की बात होती है और अमेरिका की बात होती है और यही हमारी एक्सपोर्ट जाती है। आप क्या समझते हैं ये बत्तीस अरब डॉलर से भी हमारी एक्सपोर्ट कम हो जाएगी अगर इसी तरह मामलात जो है इन्होंने वेस्ट के साथ लड़ाई की? जरा इसको भी काइंडली इस पर जरा तबसरा कीजिए।
मैं सबसे पहले तो चीमा साहब इस चीज को डिफाइन करना चाहूंगा, एब्सोल्युटली not. लेकिन फॉरेन पॉलिसी आपकी है क्या? मुझे, मुझे तो आज तक यही समझ नहीं आई कि आपकी फॉरेन पॉलिसी है क्या। आप यकलख्त आप चाइना गए हैं, आपको उन्होंने, उन्होंने वहां पे सिर्फ ओलंपिक के लिए बुलाया था और आप भागकर, आपने इंप्रेशन ये दिया कि बाइलैटरल ट्रिप है, आप भागकर वहां चले गए, वहां मिन्नतें तरले और थर्ड, उन्होंने थर्ड लेवल का जो डिप्लोमेट भेज के आपको एयरपोर्ट पे रिसीव किया और उसके बाद आपने मिन्नतें समाजतें करके वहां से चाइना की आप रशिया उस वक्त चले गए जब मेरा ख्याल है पुतिन खुद हैरान होगा कि यार इनको कोई समझाने वाला नहीं है, मैं हालत जंग में हूं, मैं अटैक कर रहा हूं और ये बंदे यहां पैसे मांगने आ गए। मेरा मैं खुद हैरान हो गए वो यार कि ये कितने बड़े, कितने बड़े फकीर हैं ये, ये कितने प्रोफेशनल फकीर हैं ये। वो रशियन हंसते हो गए बैठ के कि अल ईमान अल ईमान, यार ये कितने बड़े भिखारी हैं ये कि दुनिया जल रही है, थर्ड वर्ल्ड वॉर शुरू हो रही है, हम मार रहे हैं और ये पैसे मांगने आ गए। ये खैरात देखो ना कितने प्रोफेशनल फकीर हैं। मैं खुद कई दफा हैरान हूं कि इनको कोई समझाने वाला नहीं है, कोई इनकी मोरालिटी नहीं है, कोई सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं है। मैं उस वक्त के जो सिटिंग आईएसआई हेड थे जनरल फैज साहब, उन्होंने खुद कहा था कि अमेरिका ने हमसे अड्डे नहीं मांगे। उसके बाद आ, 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 इनके जो एनएसए हैं उन्होंने भी कई दफा कहा है कि उन्होंने अड्डे नहीं मांगे। आपके फजाई हदूद भी वो यूज कर रहा है अमेरिका, और उसके बाद आ, वो अमेरिका जाहिर है अल्टीमेटली चाहता होगा कि सी पैक को बंद किया जाए, आपने वो भी बंद कर दिया। तो आप, मेरा मकसद है आप, और उसके बाद आ, आप आईएमएफ के भी कदमों में पड़े हैं। आपने किसी गवर्नमेंट ने आज तक इस चीज की जरूरत नहीं की कि वो लेजिस्लेशन करके सारा कुछ आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक को दे दें, आप तो उस एक्सट्रीम पर चले गए। तो इसमें आप, आप मेरे ख्याल में इन सर्कमस्टांसेस में कौन सा मुल्क होगा जिससे आपको खतरा हो? और दूसरा इस वक्त अंडर जो सर्कमस्टांसेस हैं यूक्रेन में, उस, और वो दूसरा इस वक्त ताइवान, और दूसरा कोविड, और उसके बाद महंगाई, उसके बाद क्रूड ऑयल की प्राइसेस, तो आप क्या समझते हैं कि दूसरे ममालिक के पास इतनी एनर्जी है कि वो आप जैसे एक कंट्री के ऊपर वो वेस्ट करें? क्योंकि आप इस वक्त अगर देखा जाए तो आप, आप की तरफ से दुनिया को कोई खतरा नहीं है। आपको अपने आप से खतरा जरूर है, लेकिन दुनिया को आप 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 उनको ना कुछ दे सकते हैं ना ले सकते हैं। उसकी वजह ये एक्सपोर्ट आपने खुद बता दी। आप खुद सोचें एक्सपोर्ट करने के लिए पाकिस्तान में क्या है। आप एक एग्रीकल्चर कंट्री हैं लेकिन गंदम इंपोर्ट कर रहे हैं, आप एक एग्रीकल्चर कंट्री हैं लेकिन आप चीनी भी इंपोर्ट कर रहे हैं। मेरा मकसद आपका, आपकी फाउंडेशन ही मौजूद नहीं है, आपके कोई बेस ही नहीं है किसी किस्म की। सिर्फ आप एक चीज में एक्सपर्ट हैं कि डबल गेम खेली जाए, उसके बाद ये कि पैसा यहां से बाहर किस तरह भेजा जाए। करप्शन में आप देखें आपके तो नंबर ही खत्म हो रहे हैं। इस वक्त भी आपका कंपैरिजन किया जाता है तो अफगानिस्तान और नाइजर के साथ किया जाता है, और आप दूसरी तरफ आप, आपने भारत के साथ, मेरे ख्याल में आपके पास नो मॉरल पोजीशन कि आप, आप भारत के साथ अपने आप को कंपेयर करें। आपको कंपेयर तो करना चाहिए, करें तो बांग्लादेश से भी आप नहीं कर सकते अपने आप को कंपेयर। आप तो बिल्कुल इस वक्त अफगानिस्तान वाली सूरत हाल है। आप बात कर रहे हैं, मैं इस दफा पाकिस्तान गया हूं, आप जरा इस्लामाबाद से निकल कर गुजर खान तक जाने की कोशिश करें जीटी रोड पर, तो वो बिल्कुल अफगानिस्तान से भी बदतरीन हालात है उस सड़क के। तो अगर देखा जाए तो आपके पास है क्या दुनिया को देने के लिए? आप सिर्फ और सिर्फ एक कार्ड खेल रहे हैं मुसलसल कि भारत की दुश्मनी में आप चाइना को आप कैश करने की कोशिश कर रहे हैं। और मैं हमेशा ये कहता हूं कि चाइना ने आज तक कभी कोई ऐसा डिसीजन नहीं लिया जिससे उनकी इकोनॉमी खराब हो, और चाइना कभी भी भारत को एज ए कस्टमर लूज नहीं कर सकता, चाइना अमेरिका को एज ए कस्टमर लूज नहीं कर सकता। लेकिन आप उसके इश्क में दीवाने इसलिए हैं कि वहां से सिर्फ एक ऐसी विंडो अभी मौजूद है जहां से आप पैसे ले सकते हैं। आपने रिसेंटली सी पैक के बहाने 26 बिलियन डॉलर का टीका चाइना को लगाया और जिसपे वो नाराज बैठे, क्योंकि आपने आपने उनको ओवर प्राइसिंग की है, आपने उनसे रिश्वतें ली हैं, आपने उनके सी पैक के मंसूबों को डिले किया है, आपने उनके बिल वापस नहीं, उनको बिल नहीं दे रहे जो उनके प्रोजेक्ट थे। They are disappointed. Khan साहब ने एक, एक झूठा मूठा एक सा प्लान बना के जाने से पहले किया था कि इनकी विंडो ऑपरेशन किया जाएगा, मैं हर हफ्ते इसकी इसकी खुद मॉनिटरिंग करूंगा। लेकिन इस तरह के बहाने जो है वो पहले मेरा ख्याल है चाइनीज आपको समझ चुके हैं कि यहाँ पे आप वो कहते हैं ना मर्द नादा पे कलाम नरमो नाजुक बेअसर, तो मेरे ख्याल में वो चाइनीज भी अल्टीमेटली, क्योंकि उनका भी कल्चर का हिस्सा है करप्शन, तो वो आके उन्होंने देखा कि ये तो भाई हमसे भी दो स्टेप आगे हैं, तो वो बिल्कुल सी पैक बंद पड़ा है। आप रिसेंटली 26 बिलियन डॉलर का आपने उनको जो है वो टीका लगाया है और उसके बाद आप कंफ्यूज हैं। मैं हैरान होता हूँ, खान साहब एक तरफ चाइना में गए सी पैक को प्रमोट करने के लिए कि लोग आके चाइनीज से यहाँ इन्वेस्टमेंट करें, साथ ही नोशकी के अंदर वो जो चार दिन मुसलसल आप हालत जंग में थे, तो जाने से पहले अपना होमवर्क ही करके चले जाते, जाने से पहले बलोचियों को ऑन टेबल लेते, वहां अमनो अमान की सूरत हाल होती तो जाते चाइना। देखें, सबसे इनको बेसिक आइडियोलॉजी मैं समझाना चाहता हूं, क्योंकि I am businessman.
बिजनेस हमेशा इन्वेस्टमेंट वहां लेके जाता है जहां लॉ एंड ऑर्डर के हालात बेहतर हों, जहां की अदालतें इंसाफ कर रही हो। आपके क्या ख्याल में पाकिस्तान की अदालतें इंसाफ कर रही हैं? वहां पे पाकिस्तानियों को इंसाफ नहीं मिलता, अगर वहां पे कोई फॉरेनर जाके इन्वेस्टमेंट करेगा तो उसको इंसाफ कहां से मिलेगा? तो इन सूरत हाल में आपका क्या ख्याल है? इन लोगों को पता नहीं, इनको सब पता है, लेकिन ये कि इनके इनके इंटरेस्ट पाकिस्तान में नहीं है। चीमा साहब, खान साहब ये देखें सर, खान साहब सबसे पहले ये काम क्यों नहीं करते कि अपने दोनों बच्चे लंदन से ला के मदरसा में, कराची में मदरसे में दाखिल कराएं, या मदरसा हकानिया अटक के पास वहां दाखिल कराएं बच्चों को, अमर बिल मारूफ भी उनको सिखाएं, उनको यहाँ पे हाफिज़ कुरान बनाएं उनको। ये मेरे लिए सारा कुछ है, अपने लिए क्यों स्टैंडर्ड इनके डबल है? आपके हर वजीर के, हर जो आपके जो ब्यूरोक्रेसी और हर एक के बच्चे तो बाहर कनाडा में पढ़ रहे हैं, अमेरिका में पढ़ रहे हैं, लंदन में पढ़ रहे हैं, लेकिन पाकिस्तानियों के लिए आपने मेरा मकसद एक दूसरा स्टैंडर्ड बना के रख दिया। हमारे लिए अमर बिल मारूफ है, हमारे लिए रियासत मदीना और हजरत उमर की मिसालें आपकी अपनी कैबिनेट के ऊपर आपकी, उनको क्यों नहीं लेक्चर देते जिन्होंने रिसेंटली चीनी और आटे के डाके लगाए, आप उनसे बात करें। लेकिन यह कि एक डबल स्टैंडर्ड है, यही एक अलमिया है। और मैं खुद अपने आप को मैंने कई दफा बताया है कि मैं खुद मुतासरीन पीटीआई हूं, मैं इस, इसी लीडरशिप के लिए मैं भी दुआएं करता रहा हूं। और आज भी लोग ये कह रहे हैं अफसोस के साथ, जो मुझे दुख होता है, कहते हैं जी खान साहब बहुत ईमानदार है, उनको लोग अच्छे नहीं मिले। खुदा का नाम लो यार, खान साहब की ये फिलासफी थी कि मैं ईमानदार हूं, ईमानदारी ट्रिकल डाउन करेगी। खान साहब वो कहां गया फार्मूला आपका? आपने लोगों को क्या बताया था? और फिर वही बता रहे हैं कि मैं अमर, अमर बिन मारूफ, मैं हक है और दूसरे बातिल है। ये क्या, किस तरह का ड्रामा कर रहे हैं आप? खुदारा इस्लाम एक बहुत अच्छा रिलीजन है, इसको आप, अब पहले ही मैं कहता हूं कि फॉरेन रिलीजन है, हमने इसके साथ ज्यादती की है पाकिस्तान और इस, इस रीजन में, हमने इसकी स्पिरिट को नहीं समझा, लेकिन आप तो इसको मजीद इसको खराब कर रहे हैं। रियासत मदीना एक बहुत बड़े आ, हमारे पैगंबर ने उसको बड़े बड़ा, वहां पे चार खलीफे थे हमारे, उन्होंने बड़ी हिस्ट्री है उसमें, इस्लाम की बहुत बड़ी हिस्ट्री है। आप खुदारा इस चीज को यूज करना आप बंद करें, आप किस डायरेक्शन में जा रहे हैं? आप कोई एक चीज तो छोड़ दें जो लोग यहां से पुर उम्मीद हो, लेकिन आप बिल्कुल उसको भी नहीं छोड़ रहे।